नुमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल डेली रोज़िकार पर दोस्तों तो यदि आप भी मद्धप्रदेश राजज के मूली नवाशी हैं और बैंकिंग सेक्टर के अंतरगत एक अच्छे इस्तर की नौकरी की तलास न जुटे हुए हैं तो आप सभी के लिए आज का वीडियो काफी महत्पुड होने वाला है क्योंकि दोस्तों आप सभी के लिए काफी बड़ी गुणिक्स दी हैं दोस्तों आप के लिए वता दें फाइनली मद्प्रदेश राजज के अंतरगत बैंक विभाग के द्वारा बिबिन पदों पर ओपिसल लोडिफिकेशन को आउट कर दिया गया है जो कि दोस्तों इस बड़ी के अंतरगत अपलाई करने के पस्चाथ आप सभी अपने ही राजज में बैंकिंग सेक्टर के अंतरगत एक अच्छे स्तर की नौकरी को प्राप्त कर सकते हैं जो कि दोस्तों आप चाहे मद्वर्देश राजज के किसी वी जले या फिर किसी भी ग्राम सीनेबास करते हो प्रतेक मेलेवंफ विल्यानी की सभी लड़के और लड़किया ही इस बड़ती ही तू सफलता पूर्बा का अपलाई कर सकते हैं जुसकी आप इतन प्रिकरिया अल्रेडी ही प्रारम में की जा चुकी है और आप सभी 20 सेप्टेंबर 2024 तक इस बड़ती ही तू सफलता पूर्बा की अपलाई कर सकते हैं दोस्तों तो यदि आप बेस बाकेंसी ही तू एक चोकें हिबम अपलाई करना चाहते हैं तो आप सभी से छोटी सी रेक्वेश्ट है कि आप सभी हमारी वीडियो पर बिना स्किप करी अंतेम तक बने रही हैगा तो आएए दोस्तों चलिए जल्दी से बिना समय गबाय हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों तो सर्व प्रत्वम आप सभी मद्वर्दे सिराजी के इंतरगत निकालेगी बैंक के बिभाग न्यू भरती 2024 के ऑपिशल लॉडिफिकेशन को अपनी स्क्रीन पर देख सकते होंगे जी हाँ दोस्तों याँ ओफिशल लॉडिफिकेशन आपके लिए हमारे टेलिग्राम ग्रोप पर प्रोवाइट करा दिया जाएगा जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रेशन में देखने के लिए मिल जाएगे बहां जाकर आप इसको डाउलोड कर सकते हैं और एक एक करके संपुन जानकारियों को पूरा पढ़ सकते हैं तो दोस्तों यदि अब हम सबसे पहले इस बरते के औरगनाइजिसन नीम यानि की बिभाग की बात करें को आप सभी यहाँ पर देखी सकते होंगे इंडियन ओवरसीज बैंक की तरफ से इस न्यू एबम लेटेस्ट वैकनसी के ऑफिशल वाटिफिकेशन को आउट किया गया है जी हाँ दोस्तों आपके लिए वतादे इंडियन ओवरसीज बैंक इंडियन बैंक की एक साका है जो भारत सरकार के अंडर में कारे करती है इस बरती के अंतरगत आप सभी कले अपरेंट सिप के दिभिन पद देखने के लिए मिले वाले हैं जी हां दोस्तों आपके लिए बता दें इस vacancy की आबितन प्रिक्रिया का प्रारंब 28-28-2024 जानी की 28 अगस्ते से कर दिया गा है और आप सभी 10 सितंबर 2024 तक इस भरते हैं तो सफलता पूरबा की अपलाए कर सकते हैं इसके अलावा दोस्तों यदि आप सभी इस vacancy के अंतरगत अपलाए करते हैं तो आप सभी का online exam 22 सितंबर 2024 को कंड़क्ट कर दिया जाएगा जी हाँ दोस्तों आप के लिए बता दें यदि इसका exam 22 सितंबर 2024 को कंड़क्ट होता है तो कुछी दिनों के पस्चाथ इसका रिजल्टिफी डिकलेयर कर दिया जाता है जो कि यदि आप सभी इस vacancy के अंतरगत अपलाए करते हैं तो अक्टूबर तक नौकरी आपके हातों में होगी इसलिए आप सभी इस vacancy ही तो अपलाए कर सकते हैं दोस्तों तो यदि अब हम इसके पस्चा टोटल नंबर और वाकेंसिस यानि की पदों की संख्या की बात करें तो आपके लिए बता दें इस भरती का ओफिशल लॉडिफिकेशन कुल मिलाकर 550 पदों पर मिले वाली हैं जोकि यदि आप सभी बैंकिंग सेक्टर के अंतरगत नौकरी करने ही तो एक छोक हैं तो आप सभी इस vacancy के अंतरगत अपलाए करके अपने ही राज्य में एक अच्छे स्थरी की नौकरी प्राप्त कर सकते हैं दोस्तों तो यदि अब हम इसके पसाद एज ल ओबीश यानी की एक अगस्त की आधार पर होने वाली है जिसमें आपको सरकारी नियमों के अनुसर चूट भी प्रोवाइट कराई जाती है यदि आप सभी ओबीशी कैटिगरी से आते हैं तो आप के लिए तीन बरस तक की चूट देखने के लिए मिल जाएगी यदि आप स इसके पस्ट एजूकेशन कॉलिफिकेशन यानी की सेक्षण के ऊग्यताओं की बात करें तो इसकी जानकारी आप सभी यहां से प्राप्त कर सकते हैं जी हां दोस्तों आपके लिए बता दें यदि आपने किसी भी माननेता प्राप्त दिस विद्याले से किसी भी इस्ट्री की बात करें तो आप सभी के लिए बता दें यहां पर आप सभी के लिए नीचे सेड़ी डीटेल यानि की इस टाइप एंड की जानकारी भी देखनाई के लिए मिले वाली है जो कि आप सभी यहां पर देखी सकते होंगे अलग-अलग ब्रांच के टीगरी के साब से आपका अल 12,000 रुपए का बेतन मिलने वाला है वहीं यदि आप सभी सेमी अर्बन यानि की रूरल एरिया में सेलेक्ट होते हैं तो आप के लिए पर मंत 10,000 रुपए तक का बेतन प्रोवाइड कराए जाएगा वहीं दोस्तों यदि अब हम सेलेक्शन प्रोसेस यानि की चैन प्रिक् आने वाले हैं तो इस प्रकार से अब्जेक्टिव टाइप कोश्चन को सेलेक्ट करके आप सभी इस भरती के अंतरगत सेलेक्ट हो सकते हैं इसके अलावा दोस्तों आप सभी के लिए बता दें यदि आप सभी ऑनलाइन टेस्ट को निकाल लेते हैं तो उसके पस्चाथ आप सभी यहां पर देखी सकते होंगे जहां पर नीचे इस टाइप एंड की जानकारी को भी प्रोवाइट कराएगा है जी हां दोस्तों आप सभी के लिए बता दे यदि आप सभी इस भरती के अंतरगत मेट्रो ब्रांच कैटिगरी के अंतरगत सलेक्ट होते हैं तो आप स सभी सेमी अर्बन और रूरल अरिया के अंतरगत सलेक्ट होते हैं तो आप सभी के लिए पर मंथ 10,000 अपे तक का भीतन प्रोवाइट कराया जाएगा बहीं दोस्तों तो यदि अब हम इसके पास साथ सलेक्शन पोसिस यानि की चैन प्रिक्रिया की बात करें तो आप सभी के यह बता दे इस बाकेंशी की अंतरगत आप सभी का सलेक्शन दो चरणों के आधार पर होने वाला है सबसे पहले आप सभी का ओनलाइन आग्जामेशन कंड़क्ट कराया जाएगा उसके पस्चाथ आप सभी का एक लोकल लैंगविज टेस्ट होगा तो इन दो चरणों को प केंसी की अंद्रगत अपलाई करने के लिए आपका एप्लिकेशन फीस भी लगने वाला है जिसकी जानकारी आप सभी यहां से प्राप्त कर सकते हैं यदि आप सभी जनरल ओवी सी आफर एड़ एस कैटिगरी से आते हैं तो आप सभी कले 800 रोपे आपिदन सुलक का भुक्तान करना होगा जो कि आप सभी कले 18% का जियाश्टीवी लगने वाला है इसलिए आप सभी 944 रोपे आपिदन सुलक का भुक्तान करके इस भरती हितु अपलाई कर सकते हैं वहीं यदि आप सभी महला है या फिर SCST कैटिगरी से आते हैं तो आप सभी 708 रोपे सुलक का भुक्त हैं कि आप सभी कले आप लाए कैसे करना है दोस्तों तो मद्व प्रदेश राज्य के अंत्रगत निकाली कई बैंक विभाग न्यू भरती दोहजार चौबी से तो यदि आप सभी एक चोके और अपलाई करना चाहते हैं तो इसकी आविदन प्रिक्रिया पुन रूप से ही सबसे पहले आप सभी के लिए इस आदिकारक वैबसाइट यानि की बी एफ एस आई एसससी डॉटकॉम इस आदिकारक वैबसाइट पर विजिट कर लेना है जिसकी लिंक आपको हमारे डिस्क्रेशन में भी प्रोवाइट करा ली जाएगी अब दोस्तों इस आदिकारक वै दोस्तों यदि आप सभी इस बैकेंड से ही तो अपलाई करना चाहते हैं तो अपलाई का लिंक भी आप सभी के लिए यहां पर देखनाई के लिए मिल चाहिएगा लेकिन दोस्तों अपलाई करने के लिए सबसे पहले आप सभी को Nats portal पर जाकर इसका registration भी करना होगा च्यों आप सभी यहाँ पर देखी सकते होंगे इस प्रकार से इंडियन ओवर्सीज बैंक का संपून अप्लिकेशन फारम आप सभी की स्क्रीन पर ओपन हो जाएगा तो अब दोस्तों यहाँ पर मांगें सभी जानकारियों को आप सभी के लिए एक एक करके ध्यान पूरा दर्ज करन है दोस्तों सभी जानकारियों को दर्ज करने के पस्टाथ सिंप्ली आफ सभी के लिए सब्मेट वाले विकल पर क्लिक कर देना है तो इस प्रकार से इस बैकेंसी के अंत्रगत आप सभी का आभी दन सफलता पूर्बा की कंप्लीट हो जाएगा